हाँ तो भाई कैसे हो आप लोग, स्वागत है सभी छात्र छात्राओं का आज की इस वीडियो में। तो गाइज आप लोग वेट कर रहे थे कि यार CWL वीडियो कब आएगी, तो फाइनली यार CWL वीडियो आ चुकी है। तो गाइज दिखाता हूँ कौन कौन से क्लैंस मिले हैं। अभी हम लोग देखें तो भाई साहब ये हमारी फर्स्ट ओवर चल रही है एंड यहाँ पर इन क्लैंस के साथ हमें खेलना है और इस बार हम लोग टॉप टेन वर्ल्ड रैंक ट्राई कर रहे हैं। तो क्या लगता है आप लोग को हो पाएगा, कॉमेंट करके बताओ। ये वाली वीडियो जो है मैं रिकॉर्ड करने वाला था नहीं, तो मेरे को आप लोगों के लिए रिकॉर्ड करनी पड़ रही क्योंकि यार बंदे बुरा मान जाएंगे कि यार CWL की वीडियो तूने बनाई नहीं, तो वेट कर रहे थे आप लोग, इसलिए मेरे को बनानी पड़ रही। छोटी वीडियो होने वाली है। एंड मेरे साथ क्या स्कैम हुआ इस वॉर में बताता हूँ। देखो यार मैं अटैक करने के लिए गया, लेकिन अटैक करने से पहले मुझे लगा कि मैंने बिलियार्ड लावलून आर्मी ट्रेन करके रखी है लेजेंड लीग में जो मैं यूज करता हूँ, तो मैंने बेस उस हिसाब से मार्क किया उसी आर्मी के लिए। लेकिन मेरा अकाउंट टाइटन लीग में था तो मेरे को लेजेंड लीग में लाना था एंड उसके लिए मैंने इलेक्ट्रो बना के रखे थे। तो मेरे माइंड में बिल्कुल था ही नहीं कि इलेक्ट्रो ट्रेंड है, लेकिन मैं घुस गया अटैक पर, तो वहां पर बिलियार्ड लावलून की जगह इलेक्ट्रो और अटैक फेल। उस आर्मी से प्लान नहीं था इसलिए 80% ही ला पाया। तो अभी हम सबसे पहले देखेंगे तैयब भाई का अटैक। तैयब भाई यहाँ पर लाइव अटैक करने वाले हैं। तो गाइस तैयब भाई आ चुके हैं अटैक के लिए एंड इनके अटैक को देख लेते हैं। और गाइस अगर आप लोग सिर्फ यही वाली वीडियो देखना चाहते हो तो यार लाइक कर दो, और अगर आप लोग चाहते हो और भी वीडियोस देखना तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। एंड अब तो यार यूट्यूब ने बहुत ही आसान कर दिया है, सब्सक्राइब करना, लाइक करना, कमेंट करना, सब कुछ आप लोगों के लिए बहुत ही ईजी कर दिया है। एंड अभी वीडियो चल रही होगी, देखो नीचे ऑप्शन दे दिया आप लोगों के लिए, तो बहुत ही आराम से कर सकते हो। तो यार कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। एंड यहाँ पर देखो बिलियार्ड लावलून से अटैक हो रहा है और ये जो बेस है ना ये फुल्ली मैक्स बेस नहीं है। तो चलो देखते हैं तैयब भाई इसको ट्रिपल कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। तो मेरे ख्याल से तो थ्री स्टार होना ही चाहिए। और मेरे साथ जो स्कैम हुआ है ना यार, वो कभी CWL में हुआ ही नहीं ऐसा स्कैम, समझ रहे हो। तो फिलहाल देखते हैं यहाँ पर क्या रहता है। लेकिन एक चीज़ है भाई, इस स्कैम के बाद जब भी मैं अटैक करूँगा ना तो यार अपनी आर्मी चेक ज़रूर करूँगा, क्योंकि यहाँ पर सीन अलग ही हो जाता है अगर आप लोग गलत आर्मी से चले जाओ, क्योंकि प्लान कुछ और है आपके माइंड में लेकिन आर्मी वो है ही नहीं आपके पास, तो क्या ही कर लोगे। तो एंड यहाँ पर देखते हैं, सीसी को ईजिली टेक डाउन कर दिया तैयब भाई ने। एंड यहाँ पर एक मिनियन डाल दिया ताकि टाइम फेल ना हो। किंग और क्वीन आ रही है ऊपर से, एक आइस गोलम डाला है, वॉल ब्रेक करा दिया। अगर आगे बेबी ड्रैगन से फनल चल रहा है एंड एक सुपर गोब्लिन भी डाला था। क्वीन की हेल्थ देखे तो कम है, तो सर्वाइव तो हो जाएगी शायद। वॉल ब्रेक दे दिया किंग के लिए, किंग अंदर, पीछे से लावलोन भी स्टार्ट कर दिया है अर्ली, क्योंकि टाइम फेल तो बिल्कुल करना ही नहीं चाहते हैं, क्योंकि ईजिली ट्रिपल आ रहा है यहाँ पर। टाइम फेल नहीं होना चाहिए बस। तो बाकी का मैं आप लोगों को दिखाऊंगा एंड क्या ही स्कोर चल रहा है और कौन कौन से क्लैन है जो तगड़ा खेल रहे हैं वो भी दिखाएंगे आप लोगों को। अभी फिलहाल इस अटैक को अगर हम लोग देखें तो लगभग तो ठीक चल रहा है अटैक, ठीक ठाक ही चल रहा है, थ्री स्टार हो जाना चाहिए। और इससे अगला जो अटैक होगा ना, वो अटैक देखना आप लोग, वहाँ पर सुपर ड्रैगन्स के साथ जेप यूज़ होने वाली है और अर्जुन भाई साहब अटैक करेंगे वो वाला। तो देखते हैं यार, सुपर ड्रैगन्स के साथ जेप स्पेल आप लोगों ने शायद अभी देखी नहीं होगी, शायद ही आप लोगों ने अभी तक देखा होगा उस टाइप का अटैक मेरे ख्याल से। मैंने तो नहीं देखा अभी तक, मैं तो अभी देखने वाला हूँ क्योंकि मेरे को प्लान पता है एंड क्या ही प्लान करा है बंदे ने। तो बहुत तगड़ा अटैक होने वाला है एंड अगर थ्री स्टार होता है तो ओपी हो जाएगा काफ़ी। तो गाइस अर्जुन भाई आ चुके हैं अटैक के लिए एंड देखते हैं भाई इनका अटैक। ये देखो भाई सुपर ड्रैगन्स एंड आठ जेप स्पेल, तो मैं आप लोगों को बोल ही रहा था। एंड यहाँ पर आर्मी कॉम्बिनेशन तगड़ा होने वाला है। तो नॉर्मली आप लोगों ने देखा होगा रेज फ्रीज वो तो सब यूज करते हैं, लेकिन यहाँ पर जैप ये कुछ अलग है, ठीक है। सबसे पहले ई क्यू डालिए ताकि बिल्डर हट जो है ना वो बिजी हो जाए, और पूरा कोर जो है ना वो गायब कर दिया इसने। एक रेज स्पेल है इसके पास, तीन फ्रीज स्पेल है और ब्लिम्प में सुपर गोब्लिन्स है, तो टी एच बिना स्पेल के आ जाएगा। एंड काफ़ी तगड़ा प्लान था, तो साथ में डिस्कस किया था इस बंदे ने, इसलिए मेरे को पूरा प्लान पता है। अभी यहाँ से आर्मी आने वाली है, किधर से? किंग साइड से, इस साइड से आर्मी आएगी, तो यहीं से आर्मी को एंटर करेंगे। यहाँ पे क्वीन डालिए, आर्मी डाल दिए, तो सही चल रहा है अटैक प्लान के अकॉर्डिंग। तो देखो दो एयर डिफेंस है, सिर्फ यही टारगेट करने हैं जल्द से जल्द। एक रेज भी डाल दिया है, सीसी आ चुकी है, पॉइजन लेके नहीं आए, बिना पॉइजन के आए। क्यों? क्योंकि भाई आठ जेप स्पेल यूज़ करी है, तो स्पेल तो वैसे ही कम थी, तो अगर पॉइजन लेते तो और कम हो जाती, इसलिए बिना पॉइजन के आना पसंद करा। एंड ये सुपर ड्रैगन्स है ना, इनका डैमेज भी बहुत ज़्यादा है, ये हीरोज़ वगैरह को बहुत ही ईजिली मार देते हैं। जैसे कि यहाँ पर क्वीन है और देखो क्वीन को मार दिया। अभी यहाँ पर अगर नॉर्मल ड्रैगन्स होते तो बहुत ही जल्दी मर जाते इसके अकॉर्डिंग। फिलहाल यार ठीक है, अटैक सही चल रहा है। रॉयल चैंपियन अभी होल्ड है, सेकंड स्कैटर भी इन्हें मिल ही जाएगा यहाँ से। रॉयल चैंपियन आगे से डाली है, तीन फ्रिज बचा के रखी हैं सिंगल इन्फर्नो के लिए, तो देखते हैं क्या रहता है। थ्री स्टार लग तो रहा है यार, आप लोगों को लग रहा है होगा, मेरे ख्याल से हो जाएगा शायद। चलो देखते हैं होता है या नहीं होता है। सिंगल को फ्रीज कराए, आरसी एबिलिटी यूज़ कर देनी चाहिए यहाँ पर, क्योंकि फिर और फ्रीज लगेंगे सिंगल पर। यूज़, एक फ्रीज और मारा है, आरसी एबिलिटी यूज़, टोर्नाडो निकला है गाइस, देख रहे हो टोर्नाडो। एक फ्रीज यहाँ पर आ गई, एक्सबो निकल जा कैसे भी। देखो अटैक तो स्ट्रॉन्ग है ये अभी तक, क्वीन के पास एबिलिटी है तो काफ़ी डिफेंसेस अभी भी डाउन हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है इस अटैक में।
एंड ओ भाई देख रहे हो सुपर ड्रैगन अभी भी बचा हुआ है। वार्डन ही ख़त्म कर देगा यार, क्वीन को तो आने की ज़रूरत ही नहीं है, समझ लो। एंड अर्जुन भाई साहब ने यहाँ पे ट्रिपल कर दिया है, लेकिन कहीं ना कहीं मेरे को थोड़ा दुख होगा। दुख किस बात का? दुख इस बात का कि यार एक अगर मेरा आर्मी कॉम्बिनेशन सही होता ना तो एक थ्री स्टार ज़्यादा होता है यहाँ पर। तो हम अभी सेकंड नंबर के ऊपर है, लेकिन हमारे अटैक्स बचे हुए हैं, ऊपर के क्लाइंट्स ने अटैक कर लिए हैं, इसलिए ये नंबर वन पर है। तो ये सारे क्लाइंट्स भाई अभी तो ऐसा खेल रहे हैं, ठीक है, चौदह अटैक किए हैं इसने, बारह अटैक किए हैं, और ये तो भाई पूछो ही मत, ठीक है। तो इस टाइप के क्लाइंट्स हैं, इन सब के साथ हमें खेलना है। तो देखते हैं यार क्या रहता है, क्या हम वर्ल्ड रैंक ले पाएंगे। सिर्फ वही एक पॉइंट है, तो उस पॉइंट को पकड़ के रखना है पूरे CWL एंड माइंड में रहना चाहिए, जब ही तो अच्छा स्कोर हो पाएगा। बस गाइज आज के लिए इतना ही। अगर चैनल पर पहली बार हो सब्सक्राइब करो एंड वीडियो अच्छी लगी है लाइक करो। क्या हम वर्ल्ड रैंक ले पाएंगे वो कमेंट करो। तो मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।